हेलो गाइस तो स्वागत है आपका एक और नए करियर मोड के एपिसोड में। तो आज हम हमारा करियर मोड कंटिन्यू करने वाले हैं और भाई हमारे करियर मोड में हम सुपर स्मैश की सीरीज़ खेल रहे थे। तो आज हम सुपर स्मैश की सेकंड मैच खेलने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। सेंट्रल स्टैग्स के सामने मैच है। तो जिसने भी भाई वीडियो लाइक नहीं किया वो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। यहाँ पे हमने एक चेंज किया है लाइनअप में, हमने टिम साउदी को इन किया है और क्यूगलिन को आउट किया है, ठीक है। सो टिम साउदी और ट्रेंट बोल्ट दोनों ही ओपनिंग करेंगे हमारी बॉलिंग में। और यहाँ पे टॉस टाइम हम कैप्टन है एज यू ऑल नो, मतलब जो भी देख रहा होगा करियर मोड उसको पता ही होगा। ओके, सो सामने वाली टीम टॉस जीत चुकी है। आई होप कि वो बैटिंग ले ले पहले यार। <laughs> अरे भाई ये देख लो, चलो कोई नहीं, उन्होंने बॉलिंग लिया तो पहली हमारी बैटिंग आने वाली है और हमको एक टारगेट सेट करना होगा। मज़ा आने वाला है भाई। दोनों टीम्स आती हुई, यहाँ पे फील्डिंग टीम आती हुई और स्टेज इज सेट। एंड एक और चीज़ भाई, कमेंट में ज़रूर बताना यार कि आपको करियर मोड के वीडियोस कैसे लग रहे हैं और आपको इन फ्यूचर कौन से कौन से और प्लेयर्स के करियर मोड के वीडियोस देखने हैं, क्योंकि हमारा तो कंटिन्यू ही रहने वाला है, ठीक है। चलो स्किप करते हैं अब। ओके, सो स्किप किया है मैंने और यहाँ पे हमारी टीम की दो विकेट्स गिर चुकी है और हमारी एंट्री हो चुकी है भाई साहब ग्राउंड में। बहुत ही बढ़िया। ये देख सकते हो आप स्टैट्स, 40 मैचेस 1221 रन्स और स्कोर कार्ड भी दिखा देता हूँ। 33 पे दो, 4.5 ओवर्स। केन विलियमसन और केरन क्रूज आउट हो चुके हैं। टिम साइफर्ट के साथ खेलने वाले। लेट्स गो. बढ़िया बैकफुट पंच, पीछे फील्डर है और एक ही रन मिलेगा। तो पावर प्ले की आखिरी ओवर। शॉट यार, बहुत ही बढ़िया शॉट। एंड ये होगा भाई हमारी इस मैच का पहला चौका। एंड यस गाइस, डिफिकल्टी भी आपको दिखा देता हूँ। A I is on legend, batting hardest, bowling hardest and fielding is also hardest, ठीक है।
ओके।
छः रन पे पहुंच चुके हैं हम, ये तो वाइड मिलेगा। एंड यस गाइस, एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये ग्राउंड लाइसेंस नहीं है, क्योंकि ये गेम में न्यूजीलैंड का एक ही ग्राउंड लाइसेंस है जो कि है ईडन पार्क, जिस पे हमने लास्ट मैच खेली थी। तो ये ग्राउंड लाइसेंस नहीं है और ये कम्युनिटी से डाउनलोड किया हुआ ग्राउंड है, ठीक है। बस एक इन्फो देनी थी आपको। भाई कितनी स्लो बॉलिंग कर रहा है यार, चलो एक सिंगल मिल जाएगा। एजाज पटेल आ चुके हैं भाई साहब। ये तो मतलब अभी इंडिया न्यूजीलैंड की सीरीज़ में इन्होंने मतलब क्या ही कर दिया था हमारे बैट्समैन का। नाइस शॉट, चलो फाइनली गैप में तो गया है, दो रन मिल जाएंगे। Nice nice running. And yes guys, अपना shot of the day, wicket of the day, moment of the day, ball of the day आप सब कमेंट कर देना और वीडियो को रेट भी कर देना। सैंटनर के साथ खेल रहे भाई, अभी ध्यान पड़ा है मुझे और चार विकेट गिर चुकी है भाई साहब। मेरा जस्ट अभी ध्यान गया है। 45 पे चार हमारी टीम। भाई एक बॉल ऐसा नहीं मिल रहा जिस पे हम शॉट खेल सके। बहुत ही बढ़िया बॉलिंग हो रही है। हाँ ये बॉल थोड़ा मतलब देखो ये गैप थी बड़ी और टॉस्ड अप डिलीवरी, तो इस पे चौका मिल जाएगा।
क्या बात है।
और का आखिरी बॉल, अरे भाई ये भी रोक लिया यार। ये चौका मतलब ट्राई किया था मैंने। चलो कोई नहीं, एट ओवर्स के बाद फिफ्टी रन पे चार विकेट हमारी टीम की। भाई ये बॉलर ने तीन विकेट लिए सिर्फ़ दो ओवर में। क्या बात है। शॉट यार, बहुत ही बढ़िया। देखो थोड़ा सा अंदर की तरफ़ आया बॉल और फाइन लेग के ऊपर से हमारा जो फेवरेट रीजन है यार हमारे करियर मोड में, उसके ऊपर से चौका मार दिया है। नाइस शॉट। अरे भाई ये शॉट क्या खेल दिया मैंने। चलो सिंगल। एक और विकेट गिर चुकी है भाई साहब, सैंटनर भी आउट हो चुके हैं फिफ्टी नाइन पे पाँच। ओ भाई भाई मैं भी बच गया, अभी इनसाइड एज का चौका गया है। अरे भाई साहब कितना टर्न हो रहा है इसका बॉल। चलो एटलीस्ट ये गैप में तो गया है, चौका तो नहीं मिलेगा, दो रन मिल जाएँगे इजीली। एंड यस गाइस, एक इंपॉर्टेंट चीज़, मेंबरशिप हमारी चैनल पे रोल आउट हो चुकी है, सो जिसको भी परचेस करनी है वो कर सकता है नीचे ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके, और आपको अलग अलग लेवल्स और अलग अलग पर्क्स देखने मिल जाएँगे मेंबरशिप के। सो आप चेक कर सकते हो और जिसको भी परचेस करनी है वो कर लेना है वहाँ से। मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा, मैं सिर्फ इन्फॉर्म कर रहा हूँ, ठीक है। चलो बैक इनटू द मैच. हम्म भाई साहब टॉस्ड अप डिलीवरी और परफेक्टली गैप में मारा है भाई साहब। देखो ये थोड़ा सा रिस्की शॉट हो सकता था क्योंकि एक एक्स्ट्रा कवर का फील्डर और लॉन्ग ऑफ या फिर कवर का ही कह सकते हैं, उसके बीच से मारना था और बहुत ही बढ़िया एग्जीक्यूशन हमारे बैट से। चलो टेंथ ओवर का आखिरी बॉल, बढ़िया शॉट, यहाँ पे दो रन मिल सकते हैं, प्लीज भाई ले लो। Let's go, nice running. So ten overs के कंप्लीशन के बाद हमारी टीम का स्कोर हुआ है सेवेंटी वन रन पे पाँच विकेट। भाई जब जब मैं स्किप कर रहा हूँ तब तब एक एक विकेट जा रही है। सेवेंटी थ्री पे छः हो गए अब। नहीं टाइमिंग अच्छा नहीं, लेकिन नो मैंस लैंड में गिरेगा और दो रन इजीली मिल जाएँगे। और भाई ये बॉलर को भी स्टार्क की एक्शन दे दी। भाई बस करो यार, एजाज पटेल तो भाई पीछा ही नहीं छोड़ रहे। और एक और विकेट गिर चुकी है, क्या हो रहा है? नहीं भाई ये देख लो, ये देख लो, आज हमारी टीम का कुछ भी नहीं होने वाला। 78 पे सात थी, हमने बोला एक और विकेट गिर चुकी, और अब देख लो यहाँ पे हमारी विकेट भी जा चुकी है। शॉट खेलना चाहते थे, एज और कीपर के हाथ में जाएगा। 34 बनाए हमने 23 बॉल्स में, 5 बाउंड्रीज।
You feel it's just a matter of time now.
और अब ट्रेंट बोल्ट आते हुए बैटिंग में स्किप करते देखते कितने रन बना पाते हैं। ओके ओके सो स्किप किया और तुरंत ही बॉलिंग आ गई है। लेकिन एक सेकेंड आपको स्कोर कार्ड दिखा देता हूं मैं। हमारी टीम भाई 92 पे ही ऑल आउट हो गई। अरे भाई साहब इतने कम रन पे ऑल आउट। और ये हमारी टीम का स्कोर कार्ड देख लो यार, टॉप स्कोरर हम है 34 रन्स और ट्रेंट बोल्ट तीन रन बनाए उन्होंने, नॉट आउट रहे, ठीक है। तो 93 का टारगेट है और इनकी टीम की पांच ओवर में 39 रन्स बन चुके हैं with the loss of two wickets, जो कि ट्रेंट बोल्ट ने लिए है। और टीम साउदी ने भाई 31 रन्स दे दिए, क्या कर रहे हो सऊदी। सो हमारी यहाँ पे बॉलिंग आ चुकी है और आखिरी ओवर है पावर प्ले का। थोड़ी सी फील्डिंग अच्छी से सेट करते हैं और फिर पहला बॉल डालते हैं।
Making some
ओके then fielding set हो चुकी है, फर्स्ट बॉल नाइस डॉट बॉल से शुरुआत। और अगर ये मैच जीतनी है ना हमको तो बस विकेट्स ही लेनी होगी। डॉट बॉल से भी कुछ नहीं होगा। Wickets wickets and wickets. Nice shot. पीछे फील्डर है भाई, एक ही रन मिलना चाहिए। ओवर थ्रो मत कर देना यार। Will young को बॉलिंग कर रहे हैं हम।
Get the ball into the gaps.
Step out किया है, लेकिन कोई फील्डर नहीं है भाई थर्टी यार्ड में। लेंथ थोड़ी सी पीछे रखते हैं इस बार। नहीं भाई, ये तो गैप में जा रहा है, लेकिन चौका नहीं मिलेगा। चलो ग्राउंड वैसे भी बड़ा है तो चौका तो नहीं मिलेगा। दो रन। ओ भाई कैसे बच गया ये यार, क्या बॉल था यार। एक सेकेंड, मैं आपको रिप्ले में दिखाना चाहूँगा ये बॉल। देखो आउटसाइड एज भी लग सकती थी और बोल्ड भी हो सकते थे यार, बहुत ही क्लोज। तो 12 ओवर के बाद 89 पे 4 और अब जाके हमारी सेकंड ओवर आई है और यहाँ पे हो चुका है सत्यानाश। चार रन चाहिए भाई आठ ओवर में।
Can he come back with a dot ball?
चलो अब तो भाई क्या ही करे बॉलिंग। हम्म कैच, अरे भाई मुझे लगा कि कैच होगा, लेकिन नहीं, बोल्ड हो चुके हैं। चलो कोई नहीं, वैसे देखो टीम तो हारने वाली है, लेकिन जाते जाते एक विकेट ले जाए तो भाई मजा ही आ जाएगा ना यार। और वो मिल चुका है हमको एक विकेट। लेट्स गो. 89 पे पाँच, सैंचेज स्ट्राइक पे। ओके, क्या एक और डॉट है? नाइस। देखो अब हमारे बॉलिंग के फिगर्स हमको <laughs> अच्छे करने होंगे। नाइस, एक और डॉट। लेट्स गो भाई, अभी तक एक भी रन नहीं आया है इस ओवर से और एक विकेट आ चुकी है। ओ भाई साहब कैसे बच गया यार, क्या मेडन हो सकती है ये over. Last ball, let's go भाई। देखो जाते जाते हम हारने तो वाले, अभी मैं जैसे ही स्किप करूंगा हम हार जाएंगे, लेकिन एक मेडन ओवर डाल के आए हम जाते जाते। एज I said guys, हम हारने वाले थे लेकिन मेडन ओवर मजा आया भाई उसमें मुझे। Central Stags won by five wickets. तो भाई कहीं मत जाना, एक और मैच हम खेलने वाले हैं आज, सो बने रहना वीडियो पे, ठीक है। तो मैच समरी आप देख सकते हो और हमारी टीम ने बहुत ही बुरा परफॉर्मेंस दिया। चलो कोई नहीं, सीधा चलते हैं दूसरी मैच में। लेट्स गो. तो भाई साहब हम सेकंड मैच के लिए जा रहे थे, लेकिन भाई यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट, भाई यार कॉन्ट्रैक्ट ऑफर आ चुकी है। So you seem to have got the eye of India for the India tour of Pakistan T twenty series. भाई साहब इंडिया और पाकिस्तान की टी ट्वेंटी सीरीज में हमारा सिलेक्शन होने जा रहा है। लेट्स गो भाई, एक्सेप्ट ही करेंगे ना, डिक्लाइन कौन करेगा, कौन मतलब कोई गधा ही होगा जो कि डिक्लाइन करेगा इसी ऑफर को। एक्सेप्ट करो यार। भाई साहब कैलेंडर में एक बार देख लेते हैं कि कब है। बी बी एल, नहीं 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 भाई एक सेकेंड। सो न्यूजीलैंड की ये वाली सीरीज जैसे ही खत्म होगी, वैसे पहले बी बी एल का डेब्यू नहीं होगा, पहले इंडिया टूर ऑफ पाकिस्तान, मतलब पाकिस्तान जाएंगे for three T twenties, nine ten और ट्वेल्व, मतलब तीन मैचेस है टी ट्वेंटी की इंटरनेशनल। भाई साहब बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है यार, मतलब भाई I can not express in words, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया मुझे ये देख के। चलो अब चलते हैं भाई सेकंड मैच खेलने। ऑल राइट, तो सेकंड मैच में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे टॉस हो चुका है और हमने, जो कि हम कैप्टन है ये टीम के, तो हमने चूज़ की है बॉलिंग।
क्योंकि हम टॉस जीत चुके थे। ओटेगो वॉल्ट्स के सामने ये मैच है। लेट्स गो, मजा आने वाला है, स्किप करते हैं। चलो बॉलिंग आ चुकी है वापस। चार ओवर के बाद थर्टी रन पे एक विकेट। फील्ड चेंज कर लेते पहले। ऑल राइट, फील्ड चेंज कर दी है। फर्स्ट बॉल डालेंगे सेकंड मैच का। चलो जहाँ से खत्म किया था वहीं से शुरू करेंगे, एक डॉट बॉल। ओ भाई साहब, रिवर्स खेला है फील्डर। अरे नहीं यार, ट्रेंट बॉल से थोड़ा दूर गिरेगा और चौका मिल जाएगा भाई बैट्समैन को। कोई नहीं, nice ball, nice comeback. Over का आखिरी बॉल एक दूसरा डालते हैं। ओ भाई साहब यार, अगर बैट पे नहीं अड़ता ना तो सीधा स्टंप पे जाता है ये बॉल। तो पावर प्ले कंप्लीट हो चुका है और 10 ओवर्स भी हो चुकी है, 83 पे एक। ये दोनों बढ़िया खेल रहे हैं यार, पार्टनरशिप तोड़नी होगी हमको। ओ भाई साहब कैसे बच रहा है ये? इस बार स्लॉग स्वीप की क्या किया है भाई, मुझे ये शॉट पता ही नहीं है। स्लॉग स्वीप भी नहीं कहूंगा मैं इसको प्रॉपर, लेकिन फिर भी चौका मिल जाएगा। अच्छी बॉलिंग करनी होगी क्योंकि रन्स इनके बढ़ते ही जा रहे हैं। एज लेकिन अगर स्लिप होती तो भाई कैच हो जाता है यार। बहुत ज्यादा अनलकी हो रहे हैं इस मैच में हम। कितने चांसेस क्रिएट किए लेकिन एक भी विकेट नहीं मिली अब तक। हमारी सेकंड ओवर का आखिरी बॉल और एक सिंगल के साथ हम ओवर फिनिश करेंगे। सो 11 ओवर, अरे नहीं ओवर थ्रो नहीं, हाँ थैंक यू सो मच। 11 ओवर के बाद 89 पे एक Otago Volts. So third over के लिए हम आ चुके हैं और let's see, oh nice ball. So पहले तीनों बॉल पे सिंगल मिले, अभी तक बहुत डिसेंट जा रही है ओवर। एक और बढ़िया बॉल एंड इस बार डॉट। थर्ड ओवर का आखिरी ball, catch, let's go, let's go भाई। देखो मैंने पांचों पांच बॉल ऑफ स्टंप के बाहर डाले थे, इस बार मिडल लेग की लाइन पे डाला और विकेट भी मिल जाएगी हमको। लेट्स गो यार, नाइस वेरिएशन और अच्छा कैच मिड विकेट पे। Crockett, nice catch. David Franklin out होते हुए और हमको पहली विकेट मिल जाएगी हमारी। कैच प्लीज कैच, अरे भाई थोड़ा सा दूर रह जाएगा फील्डर से। स्टेप आउट, यार ये भी फील्डर से थोड़ा दूर, चौका तो नहीं जाएगा लेकिन भाई कैच हो सकता था। ओके देन हमारी फोर्थ ओवर का आखिरी बॉल। ओ भाई ऑलमोस्ट यार, नाइस नाइस केन विलियमसन। अरे
क्या हो रहा रे भाई आज?
भाई मैंने अपील नहीं की इस बार, ये डायरेक्ट अपील हुई है, मैंने तो बटन भी प्रेस नहीं किया अपील का। अरे भाई साहब ये कैसी विकेट मिली है? <laughs> ओ भाई ये कैसी विकेट मिली है? एक सेकंड एक सेकंड। जूलियन ग्रीर जो कि बहुत ही बढ़िया खेल रहे थे 66 पे, वो आउट हो चुके हैं। केन विलियमसन भाई साहब, आपको मैं रीप्ले दिखाना चाहूंगा ग्लेन फिलिप्स आते हुए, लेकिन ये रीप्ले देखो। एक तो हमारी ओवर का आखिरी बॉल था और वहां पे केन विलियमसन ने बहुत ही बढ़िया फील्डिंग की क्योंकि पीछे कोई भी फील्डर नहीं था, चौका जा सकता था। यहाँ पे केन विलियमसन ने बॉल रोका, फिर देखो भाई क्या हुआ है। यहाँ पे बॉल गेदर किया, ये बैट्समैन को देख लो, इतना ओवर कॉन्फिडेंस, बाहर खड़ा है क्रीज के, और केन विलियमसन भाई देखा भी नहीं है थ्रो मारते वक्त, और अभी भी इसको ऐसा नहीं है कि मैं अंदर चला जाऊँ। <laughs> भाई साहब ऐसा रन आउट यार कहीं देखा है आपने?
नहीं।
ओके सो हमने स्किप किया था और हमारी बैटिंग आ चुकी है, लेकिन मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। पहले तो ये देख लो, 173 बनाए वॉल्ट्स ने with the loss of three wickets. हमने एक विकेट ली, टिम साउथी ने एक विकेट ली और एक केन विलियमसन का रन आउट। लेकिन जब हमारा चेस शुरू हुआ तब हमारा ओपनर देख लो भाई, केरन क्रूज सेंचुरी मार दी है। क्या बात है यार, बहुत ही बढ़िया स्टार्ट दिया है। और केन विलियमसन और टिम साइफर्ट आउट हो चुके हैं, तो हम केरियन क्रूज के साथ खेलने वाले हैं। और यहाँ से 49 रन चाहिए 39 बॉल्स में। आई होप जीत जाए ये मैच हम। ग्लेन फिलिप्स होंगे बॉलर। चलो हम हमारा अकाउंट स्टार्ट करेंगे विथ सिंगल। हाँ भाई दो रन नहीं लेने। तो जिसने सबसे ज़्यादा रन मारे ऑटेगो वॉल्ट्स में से वही बॉलिंग करने के लिए आ चुके हैं। कट लेकिन डॉट बॉल। अरे नहीं, ओवर तो मिल जाएगा यार, डॉट बॉल नहीं भाई, सिंगल ले लो। भाई साहब सिंगल हैंडेडली मैच जिता रहा है क्रूज, क्या बैटिंग कर रहे हैं भाई। और जब वो ऐसी बैटिंग करे तो हमको भी थोड़ा तो ऐसा यार, ऐसा आ ही जाता है ना अंदर से कि हम भी थोड़े रन्स बना दें। एंड यस गाइस डिफिकल्टी देख लो, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। और दोनों मैचेस के अलग अलग शॉट ऑफ द डे और wicket of the day, moment of the day, आप सब अलग अलग कमेंट कर देना तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है। आपकी कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ और लाइक भी करता हूँ, तो कर देना यार, आपको भी मज़ा आएगा, मुझे भी मज़ा आएगा। ट्वेंटी वन रन चाहिए अब ट्वेंटी सेवन बॉल्स में, सुपर ईजी टास्क। एक और बढ़िया शॉट एंड रिजल्ट सेम ही होने वाला है गाइस। एक और चौका, सत्रह रन चाहिए ट्वेंटी सिक्स बॉल्स में। इस बार चौका तो नहीं लेकिन सिंगल मिलेगा। फुल टॉस बॉल सीधा खेला है और <laughs> भाई साहब फील्डर रोक नहीं पाएंगे, चौका। लेट्स गो। इस बार काउ कॉर्नर की तरफ खेला है, दो रन मिलेंगे क्या? चलो ट्राई करते हैं और मिल भी जाएंगे भाई। लोअर फुल टॉस, शॉट अच्छा खेला, पीछे फील्डर है, अरे ऊपर से चला गया भाई साहब। लेट्स गो, मुझे तो लगा कि कैच हो जाएगा।
The stands and
इट्स अ सिक्स, क्या बात है यार। ट्वेंटी थ्री रन बना दिए हमने एट बॉल्स में।
come back with a dot ball.
हम क्रूज का बहुत ही अच्छा साथ दे रहे हैं। चार रन चाहिए बस अब। चलो सिंगल ले लो भाई। देखो उन्होंने सेंचुरी बनाई है तो विनिंग शॉट उनको ही मिलना चाहिए। और मैं स्किप नहीं करूंगा, मैं देखूंगा कि वो कैसे जिताते हैं। सिंगल मत लेना, बस जिता देना, ओवर का आखिरी बॉल है। अरे भाई डॉट बॉल, <laughs> अरे यार देखो हमने उनको एक चांस दे दिया, ठीक है, वो तो नहीं कर पाए अब फिनिश, अब हमारी बारी है। फील्डर्स भी सब अंदर है। अरे भाई साहब एक और मिचेल स्टार्क वाली एक्शन, और सिक्स के साथ हम फिनिश करेंगे ये मैच। और इस मैच को जीतने के बाद नेट रन रेट में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है हमको। और ऐसी सीरीज़ में भाई नेट रन रेट आप सबको पता ही होगा कि बहुत ज़्यादा मायने रखती है। तो एट विकेट से ये मैच जीत लिया हमने, कन्विंसिंग विक्ट्री कहूँगा मैं। और मैन ऑफ द मैच तो उसको ही मिलना चाहिए। यस, ट्रूली डिजर्व्ड यार, बहुत ही बढ़िया बैटिंग की है क्रूज ने। और यहाँ पे आप मैच समरी देख सकते हो, ओटैगो वॉल्ट्स ने 173 रन्स बनाए और जब चेस की बारी आई तब केरन क्रूज 122 नॉट आउट. और हमने भी एक छोटी सी मतलब एक कैमियो टाइप का ही खेला है, 30 रन्स ऑफ 10 बॉल्स, ठीक है, और एक विकेट भी ली। सो ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस कहूँगा हमारी साइड से दोनों ही मैचेस में। और ये मैच जीत चुके हैं, पहली वाली मैच ज़रूर आ रहे थे, लेकिन भाई मेन एक्साइटमेंट है मुझे इंडिया और पाकिस्तान वाला, मतलब जो जहाँ पे हम सिलेक्ट हुए हैं ना यार, इतनी ज़्यादा मज़ा आने वाली है ना आगे के वीडियोस में। सो भाई कहीं मत जाओ यार, बाहर चल के पहले सिनारियो देखते हैं। ऑल राइट, सो बाहर आ चुके हैं और नेक्स्ट मैच होने वाली है हमारी कैंटरबरी किंग्स के सामने, तो मज़ा आएगा उस पर भी। पहले आपको स्टैंडिंग्स दिखा देता हूँ, ये देख लो। अभी हम नंबर थ्री पे है ना शायद, यस नंबर थ्री पे है अभी। तीन मैचेस खेले, दो मैचेस जीते और एक मैच हारे। और नेट रन रेट भी ओके ओके ही कहूँगा मैं, ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन। नीचे की तीन टीम्स की माइनस में है और ऊपर की तीन टीम्स की प्लस में है। यहाँ पे हमारा नाम तो कहीं पे नहीं दिख रहा है यार, ये तो गलत बात है। <laughs> चलो कोई नहीं, ये आप स्टैट्स देख सकते हो ये सीरीज़ के, अगर देखना हो तो पॉज करके देख लेना। तो भाई आज का वीडियो यहाँ तक ही रखते हैं and I am very much excited for that India versus Pakistan T twenty series, जहाँ पे हमको पाकिस्तान में जाना है तीन टी ट्वेंटीज़ खेलने के लिए। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब ज़रूर से करना मेरे भाई। 8000 सब्सक्राइबर्स का गोल है, जल्दी से हिट करना है, तो भाई अपना सपोर्ट दिखा दो यार। और कैसा लगा वीडियो वो कमेंट भी कर देना, ठीक है। तो मैं मिलूंगा ऐसे एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great time with your family and friends. Bye bye.